हेलो एवरीवन, ये है वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आज आप सीखेंगे मैटलैब को डिज़ाइन और एनालाइज कैसे करते हैं। तो डिज़ाइन एनालाइज करने से पहले मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा कि मेरी एक वेबसाइट है W W W dot dot engineers for civil dot engineers for civil dot com. तो इस वेबसाइट में आप देखिए यहाँ पे किसी भी सॉफ्टवेयर के ट्यूटोरियल्स देख सकते हैं आप, यहाँ पे बुक्स देख सकते हैं, आप बुक्स बाय कर सकते हैं, civil engineering बुक्स, गेट की प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ से मेरा आप यूट्यूब चैनल आप यहाँ से मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप इस वेबसाइट को फॉलो कर सकते हैं आगे आने वाले पोस्ट के लिए। तो प्लीज़ इस वेबसाइट पे विज़िट कीजिएगा और हो सके तो कि जो आपको साइड में एड्स दिखाई देते हैं, जैसे कि ऐड आ रहा है और नीचे भी एड्स आ रहे होंगे, ये ऐड है, ये ऐड है, इन पे एक बार क्लिक कर देना तो आपका, आपकी बहुत कृपया होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें फाउंडेशन डिज़ाइन करने के लिए एक हमें स्ट्रक्चर चाहिए, एनालाइज्ड स्ट्रक्चर। तो ये देखिए एक एनालाइज स्ट्रक्चर है। एक बात और बताना चाहूँगा मैं कि इस वीडियो का इंग्लिश ऑडियो के साथ भी अपलोड किया गया है, तो आप इंग्लिश ऑडियो में you can also watch this video in English. तो हमें एक स्ट्रक्चर चाहिए, सिक्स स्टोरी स्ट्रक्चर मैंने पहले से बनाया हुआ है, इसमें कुछ लोड्स लगे हुए हैं, लोड बहुत हैवी लगा हुआ है इसमें, देखिए 50 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर का लाइव लोड लगा हुआ है। इसी के लिए हमें फाउंडेशन डिज़ाइन करनी है। अब फाउंडेशन, मैट फाउंडेशन डिज़ाइन करने के लिए सबसे पहले मैट फाउंडेशन होती क्या है, जहाँ पर हमारी बेरिंग कैपेसिटी सोइल की बहुत लो होती है और जो हमारे कॉलम है पास पास बहुत स्पेस्ड हैं, तो अब क्या होते हैं मैट फाउंडेशन डिज़ाइन करते हैं। या फिर जो हमारे पास लैंड है और जो हमने फुटिंग डिज़ाइन की है, आइसोलेटेड फुटिंग या कंबाइंड फुटिंग, वो 50% से ज़्यादा एरिया ले रही है लैंड का, तो हम मैट फाउंडेशन डिज़ाइन करते हैं। तो कुछ चीज़ें हमें याद रखनी है, जैसे कि हमें शेप बिल्डिंग की और साइज़, ये 10 मीटर है, ये 10 मीटर है, ये याद रखना है हमें। और एक चीज़ और याद रखनी है, सारे कॉलम का साइज़ हमारा 600 बाई 600 एम एम है, ठीक है, ये याद रखनी है चीज़ें। बस उसके बाद एनालाइज कर देना है। एनालाइज करने के बाद आपको यहाँ पे फाउंडेशन पे क्लिक करना है और यहाँ पे लोड है, आप किस लोड के लिए डिज़ाइन करना चाहते हैं। मैं चाहता हूँ कॉम्बिनेशन के लिए इंक्लूड कर लेते हैं, रन फाउंडेशन को क्लिक कर देते हैं। ओके, ये आ चुके हैं। यहाँ पे जूम करते हैं माउस से तो देखते हैं आपके पास सारे कॉलम के जो सपोर्ट्स और साथ में रिएक्शन दिखा रहा है ये। अगर हम टॉप व्यू पे जाते हैं तो हमें बिल्डिंग की शेप, ये आपकी बिल्डिंग की शेप ये टेन बाई टेन है, देखने में लग नहीं रहा है लेकिन ये टेन बाई टेन ही है, ठीक है। ग्राफिक की वजह से थोड़ा भी ऐसा भी हो रहा है। तो आपको कहाँ जाना है, जॉब सेटअप पे जाना है, क्रिएट न्यू जॉब, यहाँ पे डालना है राइट साइड में मैट, क्योंकि मैट फाउंडेशन डिज़ाइन कर रहे हैं, टाइप भी मैट ही होगा जब मैट कर रहे हैं हम डिज़ाइन, और कोड होगा आपका इंडियन, ओके, इसके बाद लोड को हम नीचे ले जाएंगे, एरो से क्रिएट जॉब करेंगे। जैसे ही क्रिएट जॉब करेंगे यहाँ पे देखना एक नया ऑप्शन आ जाएगा, क्रिएट जॉब, ये आ गया मैट फाउंडेशन। अब मैट फाउंडेशन में सबसे पहला ऑप्शन आपको जाना है मैश जनरेशन। मैश जनरेशन में हम एक स्लैब बना रहे हैं, एक रीजन बता रहे हैं या फिर एक मैट फाउंडेशन का साइज़ डिफाइन कर रहे हैं, ठीक है। तो हमने ऐड मैशिंग ग्रुप में गए, रीजन में गए, यहाँ पे हमारी बिल्डिंग की जो शेप है वो रेक्टेंगल स्क्वायर है, तो हम ये रेक्टेंगल रीजन वाली शेप ले लेंगे। शेप के अकॉर्डिंग हम लेते हैं। यहाँ पे यहाँ पे ओरिजिन ज़ीरो ज़ीरो है और लेंथ हमारी टेन मीटर बाय टेन मीटर की है, ठीक है। बिल्डिंग की जो साइज़ था वो टेन बाय टेन था और वाई ज़ीरो इसलिए है क्योंकि हमारे यहाँ पे देखोगे सपोर्ट जो है जहाँ पे फाउंडेशन डिज़ाइन होनी है वहाँ पर वाई ज़ीरो है। तो यहाँ पे डाला ऐड रीज़न किया। ऐड रीज़न में आप देख सकते हैं जो हमने रीज़न ऐड किया है मैट फाउंडेशन के लिए वो कॉलम के सेंटर टू सेंटर है, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए, जबकि ये होना चाहिए कॉलम के आउटर एज से आउटर एज तक, ठीक है। तो ये पता है आपको ये कितना है, 600 एम एम का इसकी लेंथ है, कॉलम का साइज़ है, तो हमें 300 एम एम और खिसकाना है इसे, है ना, इतना 300 एम एम, और इसको भी 300 एम एम खिसकाना है, तो टोटल 600 एम एम इंक्रीज़ करना है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे जो है माइनस करते हैं इसका ओरिजिन 300 एम एम और यहाँ पे लेंथ 600 एम एम बढ़ा देते हैं। अब देखिए अब सही दिखाई दे रहा है, और जो पहले वाला रीजन है उसे क्लिक करके कीबोर्ड से डिलीट कर देंगे। अभी भी आपको लगेगा कि ये क्यों अभी आउटर एज से कनेक्ट नहीं हो, कुछ ग्राफिक इश्यू है इसकी वजह से नहीं दिखाई दे रहा, लेकिन ये आउटर में कनेक्ट हो चुका है क्योंकि हमने वो साइज़ बिल्कुल सही डाला है। उसके बाद क्या करना है, आपको जाना है इस मैसिंग सेटअप पर। मैसिंग सेटअप के बाद राइट साइड जाना है, यहाँ पे पहले इस बाउंड्री को सिलेक्ट कर लेना है जो मैट की है, यहाँ पे उसका नाम डाल देना है मैट, और ऐड रीजन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए मैट आ जाएगा, इस पे क्लिक करके जैसे कि हम स्टैट फाउंडेशन STAAD Pro में स्लैब को मैश करते थे, फाइनाइट एलिमेंट एनालिसिस करते थे, वैसे जनरेट मैश पे क्लिक करना है। पूछ रहा है कि इसको कितने फाइनाइट एलिमेंट छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड करना, मैशिंग करना है। तो क्वाड्रिलेटरल का मतलब होता है स्क्वायर शेप में डिवाइड करना है, दोनों मिक्स में करना है, ट्रायंगल में। क्वाड्रिलेटरल कर लेते हैं, ओके ये हो गया क्वाड्रिलेटरल। आइसोमेट्रिक व्यू ले लेते हैं। इसके बाद एनालाइज एंड प्रॉपर्टी में जाना है, स्लैब थिकनेस है आपकी 300 hundred M M default, soil property भी इंक्लूड कर लेते हैं, डिफॉल्ट वैल्यू ले लेते हैं चीज़ें, ठीक है। उसके बाद जाना है मैट एनालिसिस, फर्स्ट स्टेप है आपका एनालाइज, एनालाइज पे क्लिक करना है, तो ये एनालाइज करेगा, थोड़ी सी आपकी प्रोसेसिंग होगी। उसके बाद हम इस पे जाएंगे आउटपुट व्यू पे, तो आप आउटपुट व्यू पे देखेंगे स्ट्रेसेस, यहाँ पे क्लिक करके आप स्ट्रेसेस देख सकते हैं, मैक्सिमम एब्सोल्यूट और हमारा डिफ्लेक्शन भी दिखा रहा है। ये कलर से आप देख सकते हो कहाँ पे कितनी स्ट्रेस है, थ्री डी में भी देख सकते हो, टू डी में भी देख सकते हो, ठीक है। और ये टाइप्स ऑफ आपके स्ट्रेस हैं, आप जो चाहे स्ट्रेस यहाँ से चेक कर सकते हो। उसके बाद जाना है मूवमेंट एनवलप जनरेशन पे, यानी मूवमेंट एनवलप करनी है हमें पूरे लोड के लिए, सभी लोड के लिए, तो यूज्ड और लोड और जनरेट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद जाएंगे डिज़ाइन पैरामीटर, तो यहाँ पैरामीटर अपनी प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग आप चेंज कर सकते हो। हम डिज़ाइन पे क्लिक करेंगे, ये डिज़ाइन हो गया है। अब रिजल्ट समरी पे जाके देखेंगे, ओह my God ये तो फेल हो गया है।
जो एरिया ऑफ स्टील हमको चाहिए था इस स्लैब, इस फाउंडेशन, मैट फाउंडेशन को जो एरिया ऑफ स्टील चाहिए था मोमेंट्स को और फोर्स को रेसिस्ट करने के लिए, वो एरिया ऑफ स्टील यहीं नहीं डाल पा रहा है क्योंकि शायद थिकनेस हमारी कम है जिसकी वजह से नहीं डाल पा रहा है। तो थिकनेस बढ़ा देते हैं क्योंकि मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में लोड बहुत ज़्यादा है हमारे बिल्डिंग में, तो वन मीटर ले लेते हैं थिकनेस और दोबारा एनालाइज करते हैं। एनालाइज करने के बाद मोमेंट एनवलप दोबारा करना पड़ेगा, उसके बाद डिज़ाइन, डिज़ाइन पे क्लिक करना होगा। अब रिजल्ट में देखते हैं तो देखिए एरिया ऑफ स्टील अब आ चुका है, डिज़ाइन हो गया है इसका, ठीक है। अब जाएंगे रेनफोर्समेंट डिज़ाइन, डिज़ाइन में क्या निकाला है इन्होंने, एरिया ऑफ स्टील। अब एरिया ऑफ स्टील को प्रोवाइड करना है हमें मैट फाउंडेशन के अंदर, कैसे, लॉन्गिट्यूडनल स्टील टॉप पे लगा के, बॉटम पे लगा के, ट्रांसवर्स स्टील टॉप पे बॉटम पे लगा के करना है। अभी केवल एरिया ऑफ स्टील है तो डिफाइन करना है जोन। तो यहाँ रेनफोर्समेंट जोनिंग में लॉन्गिट्यूडनल पे क्लिक करेंगे क्रिएट, लॉन्गिट्यूडनल बॉटम पे क्रिएट, ट्रेवर्स पे क्रिएट और ट्रेवर्स बॉटम पे क्रिएट, इतना करना है। उसके बाद जाना है आपको मोमेंट कैपेसिटी पे, यहाँ पे आप plot moment capacity diagram plot कर सकते हैं। यहाँ पे कलर के हिसाब से स्ट्रेस देख सकते हैं, प्लॉट मोमेंट डायग्राम देख सकते हैं और इस आइसोमेट्रिक देख लें, और आप यहाँ पे फेलिंग का भी देख सकते हैं। प्लॉट फेल डायग्राम, जो रेड रेड हो रहा है वो फेल हो रहा है और जो ग्रीन हो रहा है आपका वो पास है। देखिए अगर मैं यहाँ पे रीइंफोर्समेंट बढ़ाता हूँ तो देखिए आप एरिया ऑफ ग्रीन बढ़ता जा रहा है, है ना, है ना। तो थिकनेस और ग्रेड कुछ हमें बढ़ाने होंगे, इससे हम पूरी स्लैब को, मैट फाउंडेशन को हम पास कर सकते हैं। अब हम जाते हैं कैलकुलेशन सीट पे, तो यहाँ पे पूरी कैलकुलेशन है, कैसे कैसे रेनफोर्समेंट प्रोवाइड किया गया है। तो ये था हमारा मैट फाउंडेशन डिज़ाइन। और भी आपकी कोई इंक्वायरी हो तो प्लीज़ कमेंट करें। मेरे website W W dot civil engineers for civil dot com पर जाएं और हो सके तो वहाँ पे आसपास में जो एड्स दिखाई देते हैं उस पर क्लिक कीजिएगा और यूट्यूब चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. Okay, एक बात और करनी थी मुझे, जैसे कि आप मेरे इस वेबसाइट पे जाएंगे और मैंने कहा आपसे कि आसपास के ऐड पे क्लिक करना, और ये वेबसाइट मैंने बनाई कैसे, कितना ऐसा पैसा लगा, कैसे मुझे कोई अर्निंग होती है। और यूट्यूब पे मैं वीडियो डालता हूँ, आपको लाइक करने के लिए बोलता हूँ, सब्सक्राइब करने के लिए बोलता हूँ, तो क्या इससे मुझे कितनी अर्निंग होती है, कितना फ़ायदा होता है, कितना टाइम मुझे वीडियोज़ को बनाने में लगता है, मैं कैसे वीडियोज़ बनाता हूँ, सॉफ्टवेयर कैसे डाउनलोड करता हूँ, कहाँ से करता हूँ, सब चीज़ें अगर आपको पता करनी है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। जितने ज़्यादा कमेंट आएंगे, कमेंट में आप इस बात को लिखेंगे तो मैं आ, मेरे को लगेगा कि आप कि मेरे व्यूअर जो हैं यूट्यूब व्यूअर वो वीडियो ऐसी वीडियो चाहते हैं तो मैं बनाऊंगा, क्योंकि ये पूरा चैनल जो है civil engineering को डेडिकेटेड है, सिविल इंजीनियर्स के लिए है। तो एक ऐसी वीडियो अगर आप चाहते हैं तो मैं बनाऊंगा, वरना मैं इसको प्योर civil Engineer ही रहने दूंगा।
तो इतना ही कहना चाहता, जैसे कि ये वेबसाइट में बनाई तो यहाँ पे सैप पे क्लिक करूँगा तो सैप वाली ट्यूटोरियल सीरीज़ जो है मेरी चैनल की वो इस पर ओपन हो जाएगी। इसी तरह अबाउट में तो मेरे बारे में आ जाएगा। और अगर मैं फेसबुक पे आइकन पे क्लिक करता हूँ तो फेसबुक के जो पेज बनाया हुआ है मैंने वो ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे फॉलो आ रहे हैं जो जिन्होंने चैनल ये वेबसाइट फॉलो की हुई है, देखिए। और इसमें देखिए यहाँ पे गेट का किस तरह से डाला है। ये बुक्स पे अगर मैं क्लिक करता हूँ, मान लीजिए ई STAAD Pro के लिए बुक्स आपको चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करूँगा मैं तो यहाँ पे आप देखेंगे बुक्स आ जाएंगी। थोड़ा सा इंटरनेट स्लो चल रहा है उस वजह से अब यहाँ पे सारी बुक्स की लिस्ट आ जाएंगी। अब इस बुक्स पे क्लिक करोगे तो आप अमेज़ोन पे खुल जाएगा, वहाँ से आप इसे बाय कर सकते हो। तो ये मैंने क्यों डाला है, यहाँ पे पॉपुलर पोस्ट कैसे आ रहे हैं, यहाँ मेरे यूट्यूब चैनल कैसे आ रहा है सब्सक्राइब करने के लिए, ये वेबसाइट को बनाने में कितना पैसा लगा, नाम मैंने ऐसा क्यों रखा है, तो सारी चीज़ें आप पूछिएगा कि इस बारे में आप चाहते हो तो मैं वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि मैं चाहता तो बहुत चीज़ों के बारे में वीडियो बनाना चाहता हूँ, लेकिन मैंने ये जो यूट्यूब चैनल है वीडियोज़ वर्ल्ड, ये पूरा डेडिकेट है। स्टार्टिंग में मैंने कुछ वीडियोज़ डाली थी अदर देन सिविल, बट बाद में मैंने इसको पूरा डेडिकेट कर दिया सिविल इंजीनियर्स के लिए। और अगर आप सॉफ्टवेयर के अलावा सिविल की अदर चीज़, एग्ज़ाम की प्रिपरेशन या कोई सब्जेक्ट के लेक्चर चाहते हैं तो मुझे बताएं। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे तो फिर मैं मोटिवेट होऊंगा और मैं फिर उसके लिए टाइम निकाल के ज़रूर वीडियो डालूँगा। तो थैंक यू.